राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भाग चार, क्रियान्वयन की रणनीति, अध्याय 26 वित्त पोषण सभी के लिए वहनीय एवं गुणवत्तापूर्ण शिक्षा। तो आइए सुनते हैं इसका ध्वनि पाठ। पृष्ठ संख्या निन्यानवे।
26 वित्त पोषण, सभी के लिए वहनीय एवं गुणवत्तापूर्ण शिक्षा। 26.1 यह नीति शैक्षिक निवेश में उल्लेखनीय वृद्धि के लिए प्रतिबद्ध है, क्योंकि समाज के भविष्य हेतु युवाओं के लिए उच्चतर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा से बेहतर और कोई निवेश नहीं होता। दुर्भाग्य से भारत में शिक्षा पर होने वाला सार्वजनिक व्यय अभी भी सरकारी खर्च में कभी भी कुल सकल घरेलू उत्पाद के 6 प्रतिशत तक नहीं पहुँच पाया, जैसा कि 1968 की शिक्षा नीति में अनुशंसा की गई थी और जिसको 1986 की शिक्षा नीति और उन्नीस सौ बानवे की नीति समीक्षा में दोहराया गया था। वर्तमान में शिक्षा पर सार्वजनिक खर्च केंद्र तथा राज्य सरकारों द्वारा जीडीपी यानी बजटीय व्यय आवंटन 2017-18 के विश्लेषण के अनुसार 4.43 प्रतिशत के आसपास है और सरकारी व्यय का केवल 10 प्रतिशत शिक्षा पर किया जाता है। इकोनॉमिक सर्वे 2017-18। यह आंकड़ा अधिकांश शिक्षित एवं विकासशील देशों से काफी कम है। 26.2 भारत में उत्कृष्टता के साथ शिक्षा के लक्ष्य को पाने के लिए तथा देश एवं अर्थव्यवस्था से जुड़े लाभों की बहुलता के कारण यह शिक्षा नीति केंद्र तथा सभी राज्य सरकारों द्वारा शिक्षा में निवेश को पर्याप्त रूप से बढ़ाने का समर्थन करती है। केंद्र और राज्य शिक्षा क्षेत्र में सार्वजनिक निवेश को बढ़ाने के लिए जीडीपी के 6 प्रतिशत तक जल्द से जल्द पहुँचने के लिए मिलकर काम करेंगे। भारत के भावी आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, बौद्धिक एवं तकनीकी उन्नति एवं विकास के लिए जरूरी उच्चतर गुणवत्तापूर्ण एवं समतापूर्ण सरकारी शिक्षा व्यवस्था के लिए शिक्षा पर इतना निवेश करना बहुत ही महत्वपूर्ण है।
पृष्ठ संख्या सौ।
26.3 विशेष रूप से शिक्षा से जुड़े महत्वपूर्ण मदों और संघटकों के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी, जैसे सभी तक शिक्षा की पहुँच सुनिश्चित करना, सीखने के संसाधन, पोषण सहायता, विद्यार्थियों की सुरक्षा एवं स्वास्थ्य, शिक्षकों एवं कर्मचारियों की पर्याप्त संख्या, शिक्षकों का विकास तथा पिछड़े और सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़े समूहों के लिए समतापूर्ण उच्चतर गुणवत्ता की शिक्षा प्रदान करने के लिए किए जाने वाले सभी प्रमुख प्रयास। 26.4 मुख्यतः बुनियादी सुविधाओं एवं संसाधन संबंधी एकमुश्त खर्चों के अलावा यह नीति एक शिक्षा प्रणाली विकसित करने के लिए वित्त पोषण हेतु इन महत्वपूर्ण दीर्घकालिक क्षेत्रों की पहचान करती है, जिन पर ज़ोर दिया जाना चाहिए। क, गुणवत्तापूर्ण प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल शिक्षा का सार्वभौमिक प्रावधान। ख, पढ़ने लिखने और गणना करने की बुनियादी क्षमता सुनिश्चित करना। ग, सभी स्कूल कॉम्प्लेक्सों और क्लस्टरों के लिए पर्याप्त और उपयुक्त संसाधन। घ, भोजन एवं पोषण मुहैया कराना, जिसमें नाश्ता एवं मध्याह्न भोजन शामिल है। अंग, शिक्षक शिक्षा और शिक्षकों के लिए सतत व्यावसायिक विकास में निवेश। च, उत्कृष्टता को पोषित करने के लिए विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों में सुधार। छ, शोध का विकास और ज, प्रौद्योगिकी और ऑनलाइन शिक्षा का व्यापक उपयोग। 26.5 शिक्षा के क्षेत्र के लिए सीमित मात्रा में उपलब्ध वित्त का भी अमूमन जिला और संस्थान के स्तर पर समय समय पर व्यय नहीं किया जाता, जिससे उस राशि के लक्षित उद्देश्यों को प्राप्त करने में कठिनाई होती है। अतः आवश्यकता उपयुक्त नीतिगत परिवर्तनों द्वारा उपलब्ध बजट के उपयोग में दक्षता बढ़ाने की है। वित्तीय प्रशासन एवं प्रबंधन इस बात पर ध्यान देगा कि निधियाँ आसानी से, समय पर एवं उचित मात्रा में उपलब्ध हों और उसका व्यय ईमानदारी से किया जाए। प्रशासनिक प्रक्रियाओं को संशोधित और सुव्यवस्थित किया जाएगा ताकि संवितरण तंत्र के कारण अधिक मात्रा में अव्ययित शेष न रह सके। सरकारी संसाधनों के कुशल उपयोग और धन की पार्किंग से बचने के लिए जीएफआर, पीएफएमएस एवं सही समय पर आवंटन से संबंधित प्रावधान को लागू करने वाली कार्यान्वयन एजेंसी के लिए जारी किया जाएगा। राज्य के उच्चतर शिक्षा संस्थानों में प्रदर्शन आधारित वित्त पोषण का तंत्र तैयार किया जा सकता है। इसी प्रकार एसईडीजी के लिए निर्धारित धन के इष्टतम आवंटन और उपयोग के लिए कुशल तंत्र सुनिश्चित किया जाएगा। प्रस्तावित नवीन नियामक व्यवस्था, जिसमें भूमिकाओं का विभाजन एवं पारदर्शी स्वप्रगटीकरण, संस्थानों का सशक्तिकरण एवं स्वायत्तता, उत्कृष्ट एवं योग्य विशेषज्ञों की प्रमुख पदों पर नियुक्ति आदि शामिल है, से वित्त के आसान, त्वरित एवं पारदर्शी प्रवाह में मदद मिलेगी।
26.6 यह नीति शिक्षा क्षेत्र में निजी परोपकारी गतिविधियों को पुनर्जीवित करने, सक्रिय रूप से प्रोत्साहित करने और समर्थन करने की अनुशंसा करती है। विशेष रूप से बजटीय समर्थन के अतिरिक्त जो अन्यथा उन्हें प्रदान किया गया होता है। कोई भी सार्वजनिक संस्थान शैक्षिक अनुभवों को बढ़ाने के लिए निजी परोपकारी धन जुटाने की दिशा में पहल कर सकता है।
पृष्ठ संख्या 101।
26.7 इस नीति में शिक्षा के व्यावसायीकरण के मुद्दे से कई मोर्चों पर निपटने का प्रयास किया गया है, जिसमें सरल किंतु कठोर नियमन दृष्टिकोण भी शामिल है, जो वित्त, प्रक्रियाओं, कार्य पद्धति, उपलब्ध पाठ्यक्रमों एवं कार्यक्रमों में पूरी पारदर्शिता के साथ स्वप्रगटीकरण, सार्वजनिक शिक्षा में पर्याप्त निवेश, सरकारी तथा निजी सभी संस्थानों में अच्छे प्रशासन और तंत्र पर ज़ोर देता है। इसी तरह जरूरतमंद अथवा योग्य वर्गों को प्रभावित किए बिना उच्चतर लागत वसूली के अवसरों का भी पता लगाया जाएगा।
अभी आप सुन रहे थे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भाग चार, क्रियान्वयन की रणनीति, अध्याय 26 वित्त पोषण, सभी के लिए वहनीय एवं गुणवत्तापूर्ण शिक्षा। वाचन स्वर अजीत होरो, निर्माण सहयोग जगबंधु जाना, मीनाक्षी कुकरेती और तनु गुप्ता, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.